हमारे देश में कहावत है कि अगर किसी का सच जानना है तो उसके पुराने साथी से मिलो। ऐसा ही अब Kejriwal एंड कंपनी के साथ भी हो रहा है। Kejriwal अभी तक विपक्ष पर यह आरोप लगाते आए हैं कि जी विपक्ष एक सोची समझी साजिश के तहत आरोप लगा रहा है, लेकिन अब Kejriwal जी की स्थिति ऐसी हो गई है कि उनके पुराने साथी ही अब उनकी पोल खोल रहे हैं। पहले कपिल मिश्रा, कुमार विश्वास और अब Alka Lamba, जो Kejriwal जी की पुरानी साथी रह चुकी हैं, अब वही कह रही हैं कि आम आदमी पार्टी में बहुत भ्रष्टाचार है भाई। अब हम अभी जानते हैं कि भारत में कहा जाता है कि घर का भेदी ही लंका ढाता है। आखिर क्या Kejriwal के पुरानी साथी ने आम आदमी पार्टी के बारे में बताया है? चलिए आपको बताते हैं। दिल्ली में कथित शराब घोटाले को लेकर सियासत तेज है। आम आदमी पार्टी और भाजपा के बीच जुबानी जंग है। संयोग ये भी है कि कांग्रेस भी भाजपा की तरह ही आम आदमी पार्टी पर निशाना साध रही है। कांग्रेस ने शुक्रवार को भी आम आदमी पार्टी पर तगड़ा हमला बोला था। कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी के संयोजक Arvind Kejriwal पर दिल्ली और पंजाब में भ्रष्टाचार को प्रश्रय देने का आरोप लगाया। कांग्रेस ने यह दावा भी किया कि राष्ट्रीय राजधानी में आम आदमी पार्टी सरकार की आबकारी नीति से जुड़े फैसले मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की जानकारी में हुए थे। पार्टी नेता Alka Lamba ने यह भी कहा था कि पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia ज्यादा समय तक चुप नहीं रह पाएंगे। सिसोदिया ने जिस दिन चुप्पी तोड़ी उस दिन Kejriwal भी इस मामले की जद में आ जाएंगे। उस समय जांच Kejriwal की कुर्सी तक पहुंच जाएगी। दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार में जमकर भ्रष्टाचार हो रहा है। यही नहीं, पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार में भ्रष्टाचार हो रहा है। पंजाब में कानून व्यवस्था की स्थिति भी खराब है। ये बहुत चिंताजनक बात है। सिसोदिया की गिरफ्तारी का उल्लेख करते हुए Alka Lamba ने दावा किया कि Manish Sisodia Arvind Kejriwal के राजदार हैं। जांच एजेंसियों के सामने Manish Sisodia ज्यादा वक्त तक चुप नहीं रह पाएंगे। अगर जांच की आंच Kejriwal तक पहुंची तो ये मान के चलिए कि भारतीय राजनीति में आम आदमी पार्टी का अज्ञातवास शुरू हो जाएगा। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।